Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गणेश चतुर्थी स्पेशल मोदक। और ये मोदक हम बनाने वाले हैं गेहूं के आटे से, यानी हम बहुत ही कम सामग्री से और बहुत ही स्वादिष्ट मोदक बनाएंगे, जो कि गणेश भगवान जी को हम प्रसाद के रूप में रखेंगे। और इसको हम अपने घर पे आसानी से बना सकते हैं, बिना किसी तामझाम के, ना ही किसी झंझट के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गैस पे एक बर्तन रख लेंगे। यहाँ मैंने कढ़ाई रखी है, इसमें हम आधा कप घी डालेंगे, देसी घी डालेंगे हम इसमें। अब इसे गर्म होने देंगे। अब हम इसमें 1 कप गेहूं का आटा डालेंगे। आटे को अच्छे से हमने छान लिया है और यहाँ हम 1 कप आटे को इसमें डाल देंगे और इसे घी के साथ अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर देंगे आटे को हम घी में और इसे लगातार चलाते रहेंगे हम। और हमें इसे लो फ्लेम पर ही भूनना है, याद रखिए हाई फ्लेम पर नहीं भूनना है, हमें इसे लो फ्लेम पे भूनना है, वरना हाई फ्लेम पे अगर हम इसे भूनेंगे तो ये जल जाएगा। तो लो फ्लेम पे भूनते हुए हम इसे धीरे-धीरे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। और करीब मुझे भूनते हुए इसे 8 से 10 मिनट हो गए हैं और मैं इसे लगातार चला रही हूँ। तो ये देखिए 8 से 10 मिनट हो गए, इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसमें से हल्की सी खुशबू भी आने लगी है। बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना, हमें हल्का सा लाइट करना है। तो ये देखिए अब ये रेडी है। अब हम इसमें 1 चम्मच डालेंगे dessicated coconut, यानी नारियल का बुरादा, और साथ ही में इसमें डालेंगे हम कुछ ड्राई फ्रूट्स। यहाँ मैंने 1 चम्मच लिया है चॉप्ड बादाम और पिस्ता और काजू, साथ ही में मैंने लिए हैं किशमिश। इन सबको हमने बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया है। अब हम इनको मिक्स कर देंगे अच्छे से लगातार चलाते हुए। अब हम इसमें 1 चम्मच मिल्क पाउडर, इसे भी मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से सारे ingredients के साथ। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे हम। अब हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया। साथ ही में हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून इलायची पाउडर। इलायची पाउडर ना हो तो इलायची को कूट कर भी आप इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा cup powder sugar. Powder sugar का यूज़ कर सकते हैं आप इसमें, और आप इसमें जैगरी का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं पाउडर शुगर का यूज़ कर रही हूँ। तो यह पाउडर शुगर डालने के बाद इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। याद रखिए हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और हम इसे नीचे उतार के अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें पाउडर शुगर अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए अच्छी तरीके से चलाते हुए हम मिक्स कर रहे हैं। अब ये अच्छे से मिक्स भी हो गया है। तो अब हम इसके मोदक बना लेंगे। याद रखिए हम बिना मोल्ड के मोदक बना रहे हैं, तो अगर आपके पास मोल्ड है तो आप मोल्ड से बना सकते हैं, और मोल्ड ना हो तो हम बिना मोल्ड के भी मोदक बना के दिखाएंगे। तो ये देखिए सबसे पहले हम थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लेंगे और इसे लड्डू के आकार का बनाएंगे। ये देखिए लड्डू जैसा बना लिया हमने। अब हम इसे हथेली के बीच में रखकर और अपने दूसरे हाथ से इसे ऊपर से हम इस तरीके से मोदक के शेप में थोड़ा सा ऊपर से इसे करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हम इसे मोदक के शेप में लेके आएंगे।
ये देखिए इस तरीके से हम इसे ऊपर से नोक से निकाल देंगे और ये देखिए मोदक के शेप में हमें इसे बनाना है। ये देखिए हमने इसे मोदक के शेप में बना लिया है। अब हम इसमें मोदक वाला डिज़ाइन कैसे दें, तो उसके लिए आप कांटे का यूज़ कर सकते हैं, चम्मच का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इसमें टूथपिक का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर चाकू का भी। आप किसी से भी इसमें शेप दे सकते हैं। यहाँ मैं चाकू का यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए चाकू से हम इस तरीके से कट कर लेंगे, इसमें हल्के हल्के से कट लगा देंगे हम इसमें। ये देखिए इस तरीके से इसी सेम प्रोसेस से हमें सारे मोदक तैयार करने हैं। और अभी मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए आप इस तरीके से बनाएंगे तो कोई भी नहीं पहचान पाएगा कि ये आपने बिना मोल्ड के बनाए हैं और ये बिल्कुल बिल्कुल मोल्ड के जैसे ही दिखने में लगेंगे। ये देखिए बिल्कुल वैसे ही दिख रहे हैं। इसी तरीके से मैं आपको दूसरा भी बना के दिखाती हूँ। इसे हम रख देंगे प्लेट में। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे सेम प्रोसेस हमें दूसरे मोदक के लिए करनी है। इसी तरीके से सेम प्रोसेस से हम सारे मोदक को बना के रेडी करेंगे। हम ये प्रसाद के लिए बना रहे हैं और जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि गणेश चतुर्थी का त्यौहार है और ये गणेश जी आने वाले हैं हमारे यहाँ, तो हम उन्हें मीठा मीठा अच्छा अच्छा भोग लगाएंगे। तो उसके लिए हम ये मोदक बना रहे हैं। हम गणेश भगवान जी को मोदक का, लड्डू का, किसी भी चीज़ का प्रसाद का बनाकर हम भोग लगा सकते हैं। मोदक बहुत ही प्रिय होते हैं, उन्हें लड्डू भी बहुत ही प्रिय होते हैं। तो यहाँ हम मोदक बना रहे हैं और ये हमने घर की सामग्री से ही बनाया है। ये देखिए हमने बना के रेडी कर लिया है मोदक। अब ये हमने इतने सारे मोदक बना के रेडी कर लिए। ये देखिए हमने बिना मोल्ड के बनाए हुए हैं और बिल्कुल ये वैसे ही दिख रहे हैं जैसे हम मोल्ड से बनाते हैं। तो ये देखिए हमने थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया इसको। अब ये कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में। तो इसे हम प्रसाद के रूप में रखेंगे और गणेश भगवान जी का को इसका भोग लगाएंगे। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाइए, इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और अपने ही घर में आप भगवान जी का भोजन भोग बना सकते हैं और भोग बना के उन्हें लगा सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही आसान सी रेसिपी है और बहुत कम टाइम लगा इसे बनाने में और बहुत सिंपल सी है और ये रेसिपी सभी को पसंद आने वाली है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखने में जितने सुंदर लग रहे हैं, ये खाने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे मोदक बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब ये बिल्कुल रेडी हैं। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। ये प्रसाद का हम भगवान जी को भोग लगाएंगे, उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि ये उनका बहुत ही ज़्यादा प्रिय है। तो फ्रेंड्स आप भी इस तरीके से अपने घर पर बहुत ही कम सामग्री से बहुत ही कम टाइम में भगवान जी के लिए भोग तैयार कर सकते हैं। घर पर ही हम बना सकते हैं भगवान जी के लिए भोग। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो जाने से पहले मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नोटिफिकेशन पे जाके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा। तो फ्रेंड मिलते हैं next time next new recipe के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।